हर साल Jan Natya Manch और CITU इस झंडापुर के पार्क में 1 जनवरी को एक कार्यक्रम करता है। 1 जनवरी 1989 को हम लोग यहाँ आए थे। इसी चौराहे तिराहे पर हमने नाटक किया था, जब यहाँ के गुंडों ने मुकेश शर्मा के नेतृत्व में, करण सिंह के नेतृत्व में हमारे ऊपर हमला किया था, मजदूरों पे हमला किया था, CITU पे हमला किया था। हमला इसीलिए किया था क्योंकि कला जो है, Theatre जो है, नाटक जो है, वो मजदूर की बात, मजदूर के संघर्ष, मजदूर की जिंदगी के बारे में, उसकी खुशियों और गमों के बारे में बात कर रहा था। तो हम जब 4 जनवरी को यहाँ पर आए तो हमने अधूरे नाटक को पूरा किया। बहुत हजारों लोग थे यहाँ पे। उसके बाद हमने ये वहीं पे हमने अनाउंस किया कि हर साल मजदूर और कलाकारों की एकजुटता को, इसको मद्देनजर रखते हुए हम हर साल 1 जनवरी को यहाँ पर कार्यक्रम करेंगे।
जिंदा है तू जिंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। तू जिंदा है तू जिंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। तू जिंदा है।
ये एक ऐसा इलाका है जहाँ पर के इसका ट्रेड यूनियन आंदोलन का बहुत लंबा और बहुत पुराना इतिहास रहा है, क्योंकि मजदूर जो है आज के दिन आधे दिन की छुट्टी लेकर आते हैं यहाँ पर इस कार्यक्रम के अंदर शामिल होने के लिए। एक तरह से आप कह सकते हैं ये एक जन उत्सव बन गया है। सफदर को जब हम याद करते हैं तो हम दुख से नहीं याद करते हैं, हम गमगीन होकर याद नहीं करते हैं। हम जब सफदर और Ram Bahadur की हत्या की बात करते हैं तो एक तरह से शहादत की बात करते हैं, लेकिन हम जनता के संघर्षों की बात करते हैं।
उनका दोष, उनका गुनाह एक ही था, वो ये था कि वो सच्चाई लोगों के सामने ला रहे थे। वो एक नई दुनिया बनाने का सपना देख रहे थे।
कश्मीर से आई आवाज,
Congress सफदर अमर रहे।
तमिलनाडु से आई आवाज,
Congress सफदर अमर रहे।
मैं Safdar Hashmi, हर साल की तरह आज भी मुझे 2 मिनट मिले तो इसका पूरा फायदा उठाऊंगा। और मजे की बात यह है कि इन 2 मिनटों में आप सब शांत रहेंगे तो आप शांति से मेरी बात सुनेंगे।
वैसे क्या है कि अक्सर लोग कहानियों को बड़ा चढ़ाकर सुनाते हैं, तो मेरे साथ जो कुछ हुआ वो मैंने बताया तो ही अच्छा।
Jan Natya Manch प्रस्तुत करता है अपना छोटा सा नाटक चोर मचाए शोर।
मिशन के तरफ से केंद्र के मंत्री आए हैं आपके बीच झंडापुर में। नमस्कार नमस्कार। ये जो कूड़े का पहाड़ देख रहे हैं ना, हम इसका उपाय जरूर ढूंढेंगे। ए अफसर बाबू।
जी मंत्री जी।
जरा बताओ उपाय।
मैडम, हम इस कूड़े के छोटे छोटे गोले बनाकर पड़ोसी देश पे फेंकेंगे।
कूड़ा बम।
पड़ोसी देश पे फेंको।
कूड़ा बम।
ഈ കരിഞ്ഞ തോട്ടവും ഒരിക്കൽ പൂക്കൾ ചൂടുവാൻ സ്വർഗമെന്നതുണ്ടതെങ്കിൽ ഭൂമിയിൽ പിറക്കണം സഖാക്കളെ. ഈ കരിഞ്ഞ തോട്ടവും ഒരിക്കൽ പൂക്കൾ ചൂടുവാൻ സ്വർഗമെന്നതുണ്ടതെങ്കിൽ ഭൂമിയിൽ പിറക്കണം സഖാക്കളെ. तू जिंदा है तू जिंदगी की जीत पे यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर, तू जिंदा है।